तो पिछली वीडियो में मैं मैंने करने गए था diamond और भाई हैर मैंने पूरा diamond का armor और diamond के सारे tools भी बना लिए थे तो आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक mountain house तो मैंने उस सब का समान तो पिछली वीडियो में collect कर लिया था और भाई यार देखो मैं डार्क ओक वुट भी तोड़ कर लायो और इसकी सैपलिंग भी लिया आया अभी हम यहीं होगाएंगे उससे पहले हम थोड़ी सी टर्ट तोड़ लेते हैं क्योंकि यह बहुत काम आने वाली है तो मैंने एक स्टेक और आर्ट डर्ट ले लिये और भाई यहार अभी हम जो अपना घर बनाने वाले हैं वो हैं माउंटेन के अंदर आप माउंटेन बोलो या क्लिफ बोलो एक ही बात है तो भाई यह है वो क्लिफ जिसके अंदर हम अपना घर बनाने वाले है भाई इसे किलिफ बोलो या मौंटेन बोलो मुझे तो समझ नहीं आरा तो भाई देखो मैं इस पे मैं स्टेर्स लगाऊंगा अभी वह बाद में लगाएंगे पहले अपना घर तो बना ले और भाई देखो मैंने इसे हलका सा लेविल करके रखाता लेकिन यह थोड़ा सा 13 मे प्लोक और भाई अपैसे पूरा करना है तो देखो भाई मैने पिलयर बना लिया ऐसे करके और अवह हमें इसके भी आगे जाना है तो हमें इस पिलर के चारो तरफ खोदना है जैसे अभी मैं इस तरफ जा रहा हूँ फिर मैं उसके सामने वाली तरफ जाओंगा फिर मैं उसके पीछे वाली तरफ जाओंगा तो देखो मैंने चारो तरफ पिलर के भी खोद लिया आगे पीछे सामने इदर उदर तो देखो अ जितने हैं मुझे घर बनाने भी भी नहीं लगा और भाई अभी इसके आगे और खूदना है तो यार फाइनली सारा खुद शक्रायर भाई बहुत टाइम लगा और अभी हमें और ऊपर तीन ब्लॉक खूदना है जैसे यह हो गया एक दो तीन चार और अभी पांच अब ऐसे ह हम इस साय आ खूदना ऑपर भाई तो खूदना ही खूदना बागी रह गया तो भाई यार देखो मैंने पुरा खोद लिया और अभी बारिश हो रही है और भाई अभी से हम बनाना स्चार्ट करते हैं तो यार देखो यह हैं अपना मेन पिलर अभी हमें इसके 8 ब्लॉक आगे जाना है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और इसके आगे हमें बनाना है एक बड़ा सा गेट तो यार आप लोग सोच जोगे हुए यह गेट कहां का होगा यह गेट किसी भी रूम में जा सकता है मैं कोई भी रूम इदर बना सकता हूँ तो देखो हमने 5 बड़ का गेट बना दिया भी हमें एक और गेट मालब गेट नहीं ज्यादा दूर नहीं करीब ही है देखो यह रहां तो भाई इधर से पर अपने सारा ओक वूड सारी स्प्रूस वूड डार्क वूड ले ले लेता हूँ अधर सो भी जाता हूँ तो भाई यहर सुपह हो चुकी है और अपना सारा समान निकाल लेते हैं चैस से अपने बेस बनाने का समान निकाल लेते हैं अपने सारा वूट औरे नहीं करीब पर भागो अरे बच गया भाई शुकर बच गया बचा तो गई वरना सारा समान फट जाता हमारा अरे यार भई मर क्यों नी राई अरे यहीं क्या हुआ अपे यार नहीं भाई शुकर रहे diamond बच गए बही है पहले diamond लो अरे यार inventory full हो गए एक तो नहीं है inventory तो diamond क्यों नहीं उठा रा jealous Julian आन यार अरो नहीं ऊचारे था आजम भी ओर आतों तो बंडी गिशे हमेंशा तो बाई यहार हमने वापसी यहार जो हम अपना बना रहें लोकृड CC मैंन बना बैज़ने भाड़ का this evenheaS १ आखी चोड़ों का मतलबkell कुछ बना सकता हूं। तो जेसे दिल करा बगा हो बना दूमाट जो अच्छा हदर लगAY Chief ने हैं और यहィ लेने के पूरा ऐग्जाइक कॉपी नीचे पेस्ट कर देनी ंने और फिर इनके बीच में भड़ देने स्प्रूस प्लैंक्स और भाई सोच रोगे डर्ट क्यों लगाई है मैंने इदर आएगा एक स्प्रूस वुड का पिलर तो अभी हम वो भी लगा देते हैं इदर तो भाई पिलर बनाने से पहले हमें पूरा एक्जक कॉपी इदर कंट्रोलर पे खेलूं या फिर mcpe के स्प्लिट कंट्रोल पे खेलूं जल्दी से कमेंट करके बता दो मुझे तो भाई अभी हम लगाते हैं पूरा पिलर तो स्प्रूस लॉक का पिलर आजाएगा इदर और भाई हम इसे करेंगे मलब वह करते हैं अब एक्स से कुछ करते ह चारो तरफ की वाल्स पे तो फिर मैंने सारा सेम प्रॉसेज चारो तरफ की वाल्स पे करा पिलर बनाया फिर डार्क वुट के प्लैंक्स लगाए फिर स्प्रूस के प्लैंक्स लगाए और पूरा प्रॉसेज मैंने चारो तरफ की वाल्स पे कर दिया तो यार मैंने चारो त यार मैं भूल गया है मैं को पता था और भाई देखो चारो तरफ हमें ये करना एक एक ब्लॉक फिर दो ब्लॉक और फिर तीन ब्लॉक पिछा है और ये कर दिया और फिर एक से किलिक कर दिया इसके उपर तो भाई मैंने चारो पिलर खड़े कर दिया और उसके उपर एक्से भी कर दिया है भाई इसे पता नहीं मुझे क्या कहते हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताने से क्या कहते हैं और भाई देखो घर कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है तो चलो अभी घर से और ओक लोग और सोड़े वुड़ वुड़ लेकर आता है तो यार चतका काम करने से पहले मैं थोड़ सा ग्राउंड का भी काम कर लेता हूं भाई देखो अभी हमें ऐसे जो ही ना पूरा अंदर का खोदने ने कुछ ऐसे डिजाइन मनाना है इसके अंद लगाएं ताके कोई यह अच्छा लुक दे और इसके अंदर आएगी एक वाटर जो के फाउंटीन जैसा लुक देगी और अब दो इस चेर्स के आगे जो ही ना मुझे कोई डिजाइन करके ब्लॉक्स लगाने मैं अभी आपको दिखा दो कैसे लगाने हुने तो यार अभी अभी देखो मैं पॉलिष्ट एंडर साइट स्लैब्स लगा रहा हूं और कुछ ऐसा करके मैं इनका डिजाइन दे रहा हूं तो अभी हमें चारो साइट लगा देना है तो गाइस यह अभी मैंने ले लिए इस चोन स्लैब्स और भाई अभी सारे गड़ों में भर देना है तो भाई अभी स्लैब्स मुझे बहुत अजीब से लगा रहा है तो मैं इन्हें थोड़ा सा रीडिजाइन कर रहा हूं तो देखो मैं कुछ ऐसे ब्लॉक्स लगा रहा हूं भाई यह अब अच्छा लग रहा है इधर ब्लॉक लगाया और इधर खतम हो गए और लाता हूं तो देखो मैं बोलना था इधर लगाया और फिर ऐसे इस चर्स टाइप बननी है यह तो ऊपर से आएगा पानी और बहुत कूल सा फाउंटेन लगेगा मैं आपको दिखाऊंगा एंड मैं तो यह नहीं हम च्छत का काम वाक्सी स्टार्ट करते हैं तो भाई देखो मैं डार क्यों नहीं तो भाई यहां मैं बोलना हूं अभी जो लगाया ना इसकी ऊपर आएगा इस प्रूस फिर उस प्रूस के बाद हैंगी इस प्रूस की स्टार्ट और फिर वाप सी डार कोग आएगा तो ऐसे करके मैं कुछ अपनी चछ बनाने की सोच रहा हूं अभी तो अब ब भाई यह बहुत गोटाला हो रहा है पतानी कुछ समझ नहीं आ रहा का कुछ लग रहा है तो भाई हमारा गर हो चुका है मलब बन चुका है और चट भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है अभी हमें अपना फाउंटेन की तरफ का एडिया ठोड़ा डिजाइन करना है तो सबसे पहले इस लगा देते हैं डो इस चेयर और अज़यों उल्टी क्यों लग गयी इसीदी लगानी है सबसे पहले हम लगा देते हैं दो चार तरफ के पिलर्स पे आमें करना है तो देखाए और यह ब्लॉक तोड़क के हमें इस प्रूस का प्लैंग और दो एदर एएक स्टैयर और हमें इस चेयर तोड़के दर प्लैंग लगाना है क्योंकि वह इस चेयर अच्छी नहीं लग रही और वैसे भी वह इस चेयर दिखेगे नहीं और यह चीज़ हमें चारों तरफ करनी है तो भाई देखो अब मैंने कुछ ऐसा डिजाइन करना हूं जैसे कोई गेट को डिज हुआ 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 है तो भाई देखो यह जो फ्रेंट का गेट है ना भाई इसे बनाने में इतनी सी भी पहनत नहीं लगी यह मैंने अंदर वाले गेट का छाप दिए और भाई यह बार देखो कितना अच्छा लग रहा है आप देख सकते हो तो भाई यह इस घर को बनाने में मुझे आठ से नौ गंटे लगे भाई मैंने बहुत जादा ब्रेक्स भी तो लिया है तो भाई आप सूच रहोगे इधर क्या बनेगा तो भाई यह इधर मैं बहुत छूटा बनाऊंगा और इधर मतलब मेरा बनेगा बैड रूम आप देख सकते हो में इधर खोच देता हूं थोड़ा था और भाई इधर बनेगा अपना बैड रूम में बहुत जादा बड़ा बनाऊंगा अपने बैड रूम को और इस साइट बनेगा हमारा स्टोरेज रूम मतलब ही जो वाला आटोमेटिक तो भाई यार आज के लिए इतना ही मिलता हूं आपको अगली वीडियो में बाई बाई